स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है TP&G Tally Prime and GST। दोस्तों, मैं अपने इस चैनल पर Tally Prime सॉफ्टवेयर में वर्क करने से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता हूं। इसके साथ ही साथ GST से रिलेटेड टॉपिक्स भी मैं अपने इस चैनल पर क्लियर करता हूं। तो दोस्तों, यदि आप ये सब कुछ सीखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाकर इनसे रिलेटेड जो वीडियोस अपलोड हैं उनको देखकर सीख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर से किसी भी रिपोर्ट को Excel में एक्सपोर्ट करना। दोस्तों, ये तो आप सभी को पता है कि Tally Prime सॉफ्टवेयर में हम जो भी कार्य करते हैं, जो भी वर्क करते हैं, उसके आधार पर कई सारी रिपोर्ट्स तैयार होती हैं अपने आप। अब इनमें से दोस्तों किसी भी रिपोर्ट को हम Tally Prime सॉफ्टवेयर से Excel में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो वो किस तरह से करेंगे। अब यहां पर दोस्तों एग्जांपल मैं एक रिपोर्ट का लूंगा, उसी तरह से आप Tally Prime सॉफ्टवेयर में तैयार होने वाली किसी भी रिपोर्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं Excel में। दोस्तों, मैं अपनी फर्म के अंतर्गत यहां से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की जो रिपोर्ट है उसको एक्सपोर्ट करना चाहता हूं Excel में। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, Tally Prime सॉफ्टवेयर से जिस भी रिपोर्ट को आप Excel में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उसको दोस्तों आपको ओपन करना होगा। तो मैं क्या करूंगा, गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू है, यहां से आऊंगा रिपोर्ट सेक्शन में और यहां पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो रिपोर्ट है उसको मैं सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दूंगा। दोस्तों, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमारे सामने ओपन होकर आ गया। यहां पर मैं अल्ट के साथ F1 press कर देता हूं इसको डिटेल में करने के लिए, है ना। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि जो भी आपकी रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को आप Tally Prime सॉफ्टवेयर से Excel में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो उस रिपोर्ट को ओपन कर लीजिए और जो भी आपको सेटिंग करनी है वो आप सेटिंग कर लीजिए। जिस तरह से कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को मैंने यहाँ पर ओपन किया और इसको डिटेल में करने के लिए अल्ट के साथ F1 press कर दिया, डिटेल में हमारे सामने ओपन हो गया। अब इसको मुझे एक्सपोर्ट करना है तो दोस्तों आपको क्या करना होगा कि जो भी रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को आप ओपन कर लीजिए, जिसको कि आप यहाँ से Tally Prime सॉफ्टवेयर से Excel में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उसको आप ओपन कर लीजिए। और उसके बाद ऊपर आपको यहाँ पर एक बटन मिलेगा जिस पर लिखा हुआ होगा एक्सपोर्ट, है ना। तो या तो आप इस बटन पर क्लिक कर दीजिए या फिर आपको क्या करना है, कीबोर्ड से प्रेस करना है अल्ट के साथ ई, तब भी आप इस फीचर का यूज कर सकते हैं। अब मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को एक्सपोर्ट करना चाहता हूं, तो मैंने इसको ओपन कर लिया और जो भी सेटिंग करनी थी मैंने सेटिंग कर ली। अब दोस्तों मैं क्या करूंगा, एक्सपोर्ट के बटन पर कर दूंगा क्लिक। जैसे ही दोस्तों मैंने एक्सपोर्ट के बटन पर क्लिक किया, बाय डिफॉल्ट यहां पर करंट सेलेक्ट होकर आता है। इसका मतलब यह है कि जो भी पेज आप ओपन किए हुए हैं, है ना, उसी को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। तो मैं भी यही करना चाहता हूं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को मैंने ओपन कर रखा है, जो भी सेटिंग करनी थी सेटिंग कर रखी है, और मैं इसी को एक्सपोर्ट करना चाहता हूं। तो मैं यहां पर करंट को सिलेक्ट रहने दूंगा और एंटर प्रेस कर दूंगा। जैसे ही दोस्तों मैंने ऐसा किया, स्क्रीन हमारे सामने कुछ इस तरह से अपीयर होगी। अब यहां पर आप देखेंगे तो फाइल फॉर्मेट में है एक्सएमएल, है ना, जबकि मैं इस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को एक्सएमएल में नहीं Excel में एक्सपोर्ट करना चाहता हूं, है ना। तो यहां पर है एक्सएमएल। इसके बाद नीचे देखेंगे तो एक्सपोर्ट टू में लोकल ड्राइव में ये एक्सपोर्ट होगी, यदि हम इसी तरह से यहाँ पर सेंड कर देते हैं तो। और फोल्डर पाथ में यहाँ पर पाथ भी शो रहा है कि किस पाथ पर हमारी ये जो एक्सएमएल में हमारा जो एक्सपोर्ट होगा वो किस पाथ पर जाएगा। और फाइल का नेम भी यहाँ पर शो रहा है P and L dot X M L, है ना। अब दोस्तों मुझे एक्सएमएल में तो एक्सपोर्ट करना नहीं है, मुझे करना है Excel में, है ना। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर कॉन्फ़िगर आपको सेंड के बगल में देखेंगे तो यहाँ पर कॉन्फ़िगर लिखा हुआ मिलेगा, एरो से आप कॉन्फ़िगर को कीजिए सिलेक्ट, है ना। मैंने क्या किया, कॉन्फ़िगर को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। जैसे ही मैंने ऐसा किया दोस्तों, स्क्रीन हमारे सामने इस तरह से अपीयर होगी, यानी हम आ गए एक्सपोर्ट कॉन्फ़िगरेशन में। यहाँ पर हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, एरो से ऊपर जाइए, यहाँ पर है सो मोर लिखा हुआ है, इसको आप सिलेक्ट कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा कि सारे के सारे जो भी ऑप्शन है वो आपके सामने यहाँ पर ओपन होकर आ जाएंगे। अभी कुछ ऑप्शन है वो यहाँ पर ओपन होकर नहीं आ रहे, तो मैं सो मोर को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैंने ऐसा किया तो देखिए यहाँ पर कुछ और ऑप्शन थे वो ओपन होकर आ गए। अब इस जगह पर क्या होगा दोस्तों कि आप जिस भी रिपोर्ट को सिलेक्ट करके आएंगे उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, है ना। उनमें आप सेटिंग कर सकते हैं। कैसे सेटिंग करेंगे उसके लिए दोस्तों यहाँ पर कहीं कहीं पर आपको नो लिखा हुआ मिलेगा या कहीं कहीं पर आपको यस लिखा हुआ मिलेगा। जहां नो लिखा हुआ है और यस लिखा हुआ है वहां पर आप क्या कर सकते हैं, जहां नो लिखा हुआ है वहां आप यस कर सकते हैं, है ना, या नो और यस ही कर सकते हैं इस जगह पर। और जहां यस लिखा हुआ वहां पर भी आप यस और नो ही कर सकते हैं, यही दो आपके पास ऑप्शन रहेंगे। लेकिन जहां पर देखें कुछ और लिखा हुआ मिल रहा है, जैसे यहाँ फॉर्मेट ऑफ डिटेल्ड है, है ना, तो यहाँ इसको यदि हम सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो कुछ और हमारे सामने ऑप्शन आ जाएंगे ना। जहां पर नो और यस के अलावा कुछ और लिखा हुआ है वहां पर आप एंटर प्रेस कीजिए तो वहां पर आपको और ऑप्शन आएंगे और उसमें से जिस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो आपको नो लिखा हुआ है उसको यदि आपको यस करना है तो एंटर प्रेस करना है, और जो यस लिखा हुआ है उसको नो करना है तो आपको एंटर प्रेस करना है, यानी नो और यस लिखना नहीं है। इस तरह से आपको इसकी सेटिंग कर लेनी है जिस तरह से भी आपको चाहिए, है ना। तो हर रिपोर्ट्स को जब आप सिलेक्ट करके यहाँ पर आएंगे तो हर रिपोर्ट्स के लिए आपको यहाँ पर अलग अलग आपको ऑप्शन मिलेंगे और उनमें आप यस और नो की वैल्यू दे सकते हैं और इसके अलावा कुछ और लिखा हुआ है तो वहाँ पर सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए तो आपके सामने और भी ऑप्शन आ जाएँगे, है ना। अब दोस्तों हम आ जाते हैं नीचे, यहाँ पर है एक्सपोर्ट सेटिंग। अब हम एक्सपोर्ट से रिलेटेड सेटिंग कर सकते हैं इस जगह पर, है ना। अब देखिए यहाँ पर है फाइल फॉर्मेट एक्सएमएल, जबकि मुझे एक्सएमएल में नहीं Excel में इसको एक्सपोर्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, फाइल फॉर्मेट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देंगे। जैसे ही दोस्तों मैंने ऐसा किया, हम आ गए एक्सपोर्ट सेटिंग में और फाइल फॉर्मेट में बाय डिफॉल्ट एक्सएमएल सिलेक्ट था तो वो यहाँ पर आ गया, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर साइड में एक पॉपअप भी ओपन हो गया जहाँ पर कि हमको और भी ऑप्शन मिल रहा है। इसी जगह पर देखेंगे तो सेकंड ऑप्शन हमको मिल रहा है Excel, है ना। तो मैं Excel में इसको एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ profit and loss account report को, तो यहाँ पर मैं Excel को सिलेक्ट करूंगा और एंटर प्रेस कर दूंगा। जैसे ही दोस्तों मैंने ऐसा किया तो देखिए हम आ गए इस जगह पर और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमने सेटिंग कर ली फाइल फॉर्मेट Excel, है ना। तो अब मैंने यहाँ पर फाइल फॉर्मेट में Excel सेलेक्ट कर दिया है, तो अब हमारी जो रिपोर्ट है वो Excel में एक्सपोर्ट हो जाएगी, है ना। अब मैं आता हूँ नीचे, यहाँ पर वर्कशीट वर्कशीट नेम है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, इसको भी सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो आप कोई दूसरा नेम भी यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम आ जाते हैं यहाँ पर एक्सपोर्ट टू, तो लोकल ड्राइव में ये एक्सपोर्ट होगी, तो मैं यहाँ पर लोकल ड्राइव ही रहने देता हूँ, है ना। इसके बाद यहाँ पर आ गए फोल्डर पाथ। अब फोल्डर पाथ में या बाय डिफॉल्ट आपकी जो ये एक्सपोर्ट होकर जाएगी फाइल वो जाएगी सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स, Tally Prime और वन में, है ना। लेकिन मैं जो फोल्डर पाथ है इसको चेंज करना चाहता हूँ, किसी और जगह पर मैं फोल्डर पाथ रखना चाहता हूँ, है ना। तो फोल्डर पाथ यदि आपको चेंज करना है तो आप फोल्डर पाथ को सिलेक्ट कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। मैं आगे इस जगह पर यहाँ पर है एक्सपोर्ट सेटिंग और फोल्डर पाथ में बाय डिफॉल्ट जो पाथ है वो हमको यहाँ पर लिखा हुआ मिल रहा है। अब इसको आप अपनी आवश्यकता के अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार इसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए स्पेसिफाई पाथ आपको लिखा हुआ मिल रहा है, तो मैं क्या करता हूँ स्पेसिफाई पाथ को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देता हूँ। यहाँ पर ब्लैंक हमारे सामने स्पेसिफाई फाइल फाइल पाथ आ गया। अब इस जगह पर आप पाथ टाइप कर सकते हैं जिस पाथ पर आप ले जाना चाहते हैं इस फाइल को एक्सपोर्ट करके, या जो पाथ है वहां से आप कॉपी कर लीजिए और इसको पेस्ट कर दीजिए इस जगह पर, तो आप स्पेसिफाई फाइल पाथ आप यहाँ पर इस तरह से सेटिंग कर सकते हैं। मैं एस्केप की प्रेस कर देता हूँ, है ना। इसके बाद है सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, यहाँ पर किसी और ड्राइव को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर सेटिंग कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर C drive, D drive, E drive ये हमको यहाँ पर शो रहे हैं। इसके अलावा डेस्कटॉप, डॉक्यूमेंट और डाउनलोड से फोल्डर भी हमको यहाँ पर शो रहे हैं। अब आप कहाँ ले जाना चाहते हैं, तो मैं इसको ले जाना चाहता हूँ डेस्कटॉप पर, तो मैंने एक्सपोर्ट सेटिंग में डेस्कटॉप को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। अब देखिए फोल्डर पाथ क्या हो गया, सी यूजर्स सिक्ट डेस्कटॉप, है ना। तो अब ये हमारी जो फाइल है वो एक्सपोर्ट होकर जाएगी डेस्कटॉप पर, मैंने ऐसा कर दिया। इसके बाद फाइल नेम, अब फाइल नेम यहाँ पर बाय डिफॉल्ट है P and L dot X L S X, है ना, ये यहाँ पर फाइल नेम है। अब मैं इस नेम को चेंज करना चाहता हूं अपने हिसाब से, तो उसको दोस्तों मैं चेंज कर सकता हूं। इसके लिए मैं क्या करूंगा, और यहाँ पर हर बार आप आए तो चेंज ही करके जाएं, क्योंकि नहीं तो क्या है पहली जो फाइल होगी वो ओवरराइड हो जाएगी, ना। तो मैं फाइल नेम को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देता हूं। यहाँ पर मैं कुछ भी फाइल नेम डाल सकता हूं, लेकिन उसके बाद आपको ये ध्यान रखना है कि फाइल नेम आप डाल दीजिए, उसके बाद dot X L S X, ये आप जरूर टाइप कर दीजिए, है ना। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, महावीर ट्रेडर्स कर देता हूँ, ठीक है ना। महावीर ट्रेडर्स मैंने लिख दिया और यहाँ पर कर देता हूँ P and L, profit and loss, है ना, और dot X L S X, है ना। तो मैंने यहाँ कर दिया Mahavir traders dot P and L dot X L S X और सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया। अब देखिए फाइल का नेम यहाँ पर हो गया Mahavir traders P and L dot X L S X, है ना। इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ है open file after export, yes कर दिया। इससे क्या होगा, जैसे एक्सपोर्ट करेंगे तुरंत फाइल हमारी ओपन हो जाएगी, है ना। तो मैं इसको यस ही रहने देता हूँ और सो लैंग्वेज में मैं इसको इंग्लिश रहने देता हूँ, है ना। तो दोस्तों देखिए मैंने क्या सेटिंग कर ली, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। फाइल फॉर्मेट मैंने Excel कर लिया, है ना, और यहाँ पर देखेंगे तो एक्सपोर्ट टू लोकल ड्राइव मैंने रहने दिया है और फोल्डर पाथ में मैंने डेस्कटॉप कर लिया और फाइल का नेम कर दिया Mahavir traders dot P and L dot X L S X, है ना, ये मैंने इस पर लिख दिया। और इसके बाद अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पर मैंने सेटिंग जो करनी थी कर ली। अब मैं यहाँ से एस्केप की प्रेस करूंगा, एक बार और एस्केप की प्रेस करूंगा, हम इसी जगह पर आ गए। अब देखिए यहाँ पर क्या है, फाइल फॉर्मेट में Excel शो हो रहा है, एक्सपोर्ट टू में लोकल ड्राइव शो हो रहा है, फोल्डर पाथ में जो पाथ हमने डेस्कटॉप किया था वो हो गया, फाइल का नेम जो मैंने दिया था वो मुझे यहाँ पर शो हो रहा है। अब दोस्तों मुझे इसको सेंड करना है, तो मैं एरो से सेंड को सिलेक्ट करूंगा और सेंड को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया। जैसे ही मैंने ऐसा किया तो देखिए ये सेंड हो गया Excel में। यहाँ पर देखिए जिस तरह से मैंने ओपन कर रखा था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को, उसी तरह से ये सारी की सारी हमको यहाँ पर जानकारी मिल रही है, यानी हमने एक्सपोर्ट कर लिया। और यहाँ पर आप चाहें तो किसी फील्ड में जाकर आपको कोई परिवर्तन करना है, आप एरो ले जाइए और वहाँ पर आप इसको परिवर्तन कर लीजिए, है ना, और उसके बाद आप सेव एज कर देंगे तो ये आपका सेव हो जाएगा इस तरह से, है ना। अब दोस्तों मैं इसको कर देता हूँ कट। कट करने के बाद इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ और ये देखिए डेस्कटॉप मैंने किया था तो डेस्कटॉप पर हमारी ये फाइल आ गई, है ना। तो इसको मैं यहाँ पर क्लिक करके और इस तरह से ओपन कर लेता हूँ तो ये देखिए डेस्कटॉप पर भी हमें ये फाइल मिल गई, है ना। अब मैं इसको भी कट कर देता हूँ। इसके बाद आप चाहें तो यहाँ पर कंप्यूटर में जाइए, कंप्यूटर में जाने के बाद, है ना, हम जाएंगे डेस्कटॉप पर और डेस्कटॉप पर जाने के बाद यहाँ पर हमें वो फाइल मिल जाएगी जो कि हमने अभी यहाँ पर एक्सपोर्ट की थी।
ये देखिए ये है महावीर ट्रेडर्स। इसको जब हम यहाँ पर डबल क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ से भी ये ओपन हो जाएगी, है ना। तो इस तरह से दोस्तों आपको कोई भी रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को यदि आपको Tally Prime सॉफ्टवेयर से एक्सपोर्ट करना है Excel में तो आप किस तरह से करेंगे, मैंने आपको एक एग्जांपल से बताया। इसी तरह से ओवरऑल आप किसी भी रिपोर्ट को Tally Prime सॉफ्टवेयर से Excel में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों मैं समझता हूँ आज का टॉपिक आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। धन्यवाद।